Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं कुर्ट लेविन का क्षेत्र सिद्धांत, फील्ड थ्योरी ऑफ लर्निंग, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। इस थ्योरी में से लास्ट ईयर भी क्वेश्चन आया था और लगभग यहाँ से प्रश्न जो है वो आता ही है। तो इस थ्योरी को अन्य और नामों से भी जाना जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्षेत्र सिद्धांत जो फील्ड थ्योरी है, इसे हम स्थलगत सिद्धांत भी कहते हैं, तलरूप सिद्धांत भी कहते हैं और प्राकृतिक दशा का सिद्धांत भी कहा जाता है। यह सिद्धांत कुर्ट लेविन ने 1917 में दिया था। तो ये पूछा जा सकता है कि कुर्ट लेविन का क्षेत्र सिद्धांत जो है वो कब प्रतिपादित किया गया था, तो आंसर होगा 1917 में। तो अब इस थ्योरी को हम कैसे याद करेंगे ताकि हमें एग्जाम में याद आ सके इस थ्योरी का नाम क्या है और किसने दी थी। तो देखिए ट्रिक है, प्रकृति के बिन कुछ नहीं। प्रकृति यानी कि प्रकृति का क्षेत्र बहुत बड़ा है, इस तरीके से आप याद रखेंगे। अब प्रकृति के बिन कुछ नहीं, तो बिन यानी लेविन और प्रकृति यानी इन्होंने अपने सिद्धांत का नाम रखा था प्राकृतिक दशा का सिद्धांत। और दूसरी जो लाइन है, प्रकृति का क्षेत्र बहुत बड़ा है, तो इनकी थ्योरी है क्षेत्र सिद्धांत। तो इस तरीके से हम याद रखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जिस तरीके से हमने गेस्टाल्टवाद में देखा था कोहलर, कॉफ्का और वर्दाइमर, ये तीनों जो थे वो गेस्टाल्टवादी थे, जर्मन मनोवैज्ञानिक थे। उसी तरीके से एक और मनोवैज्ञानिक हैं लेविन, ये भी जर्मन संज्ञानवादी विद्वान हैं। तो यदि ऑप्शन आते हैं कि कोहलर, कॉफ्का, वर्दाइमर, लेविन, इन चारों में से कौन सा नहीं है गेस्टाल्टवादी, तो देखिए ये चारों ही गेस्टाल्टवादी हैं। और चौथा ऑप्शन जो होगा कि इनमें से सभी, तो देखिए वो राइट होगा, क्योंकि लेविन जो है वो भी गेस्टाल्टवादी में ही आते हैं। लेविन जर्मन संज्ञानवादी विद्वान थे, गेस्टाल्टवादी थे। इन्होंने अभिप्रेरणा पर बहुत बल दिया है। जैसा कि मैं हर थ्योरी में बताती हूँ आपको, एक तो थ्योरी का नाम, उसे किसने दिया है, इसके अलावा प्रयोग किस पर किया गया है और उस थ्योरी में सबसे ज्यादा फोकस, सबसे ज्यादा बल जो है वो किस पर दिया गया है। ये चार बातें तो लगभग हमें याद ही रखनी है। तो जो कुर्ट लेविन है वो सबसे ज्यादा बल देते हैं अभिप्रेरणा को। सामाजिक मनोविज्ञान के प्रतिपादक भी इन्हें कहा जाता है, संगठनात्मक मनोविज्ञान के प्रतिपादक भी कहते हैं और समूह गतिशीलता के प्रतिपादक भी कहते हैं। तो ये जो भी पांच छह लाइन है, यहाँ से प्रश्न जो है वो बनते ही हैं।
लेविन का क्षेत्र सिद्धांत कहता है कि मानव व्यवहार व्यक्ति और वातावरण दोनों का प्रतिफल है। कुर्ट लेविन का जो सिद्धांत है तो उसमें वो ये कहते हैं कि मानव का जो बिहेवियर है वह व्यक्ति, व्यक्ति भी कैसा, मनोवैज्ञानिक व्यक्ति और वातावरण यानी मनोवैज्ञानिक वातावरण दोनों का ही प्रतिफल है। उन्होंने इसे एक सूत्र के द्वारा दर्शाया, B is equal to function है वो P और E का। अब हम देखेंगे कि ये शॉर्ट फॉर्म किसकी है। B यानी कि बिहेवियर, व्यवहार की, F यानी कि फंक्शन जिसे हम प्रक्रिया भी कहते हैं, और P जो है वह है पर्सन, वह मनोवैज्ञानिक व्यक्ति या कोई योग्य व्यक्ति जो कि उस चीज में सक्षम है, और E का अर्थ है इन्वायरमेंट यानी वातावरण या मनोवैज्ञानिक वातावरण। तो जो व्यवहार है वह मनोवैज्ञानिक व्यक्ति और मनोवैज्ञानिक वातावरण, इन दोनों की प्रक्रिया का ही फल है। ये चीज हमें याद रखनी है कुर्ट लेविन की थ्योरी में। लेविन ने भौतिक शास्त्र तथा मैकेनिक्स के से सदिश यानी वेक्टर्स, तलरूप यानी टोपोलॉजी इसका प्रयोग किया, इसीलिए इनके सिद्धांत को तलरूप सिद्धांत भी कहा जाता है। तो यहाँ हमें कुछ मैथमेटिक्स की जो बातें हैं वो भी देखने को मिलती हैं। लेविन ने मैथ्स को जो है उसको भी शामिल किया है। तो कुछ जो कीवर्ड हैं उनके क्या अर्थ होते हैं, क्यों उन्होंने ये ले दिए हैं, वो भी हमें यहाँ पर समझ में आएंगे। लेविन ने भौतिक शास्त्र तथा मैकेनिक्स से सदिश यानी वेक्टर्स, टोपोलॉजी इनका प्रयोग किया। तो ऐसे कौन से मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने अपने प्रयोग में वेक्टर्स और टोपोलॉजी का यूज किया? तो वहां हमें याद रखना है वो मनोवैज्ञानिक थे लेविन, जिस कारण फील्ड psychology को टोपोलॉजिकल psychology या वेक्टर psychology भी कहा जाता है। ठीक है, तो इसीलिए इस थ्योरी को हम फील्ड psychology कहते हैं, टोपोलॉजिकल psychology कहते हैं और वेक्टर psychology भी कहते हैं। तो यहाँ जो प्रश्न जो है वो आपके हर लाइन में प्रश्न आपके छुपा हुआ है। क्षेत्र सिद्धांत तीन अवधारणाओं पर आधारित है। लेविन का जो फील्ड थ्योरी है ये तीन अवधारणाओं, तीन कंसेप्ट पर डिपेंड है। और वो कौन-कौन से हैं? एक तो है वेक्टर्स जिसे हम सदिश कहते हैं, दूसरा है टोपोलॉजी जिसे हम तलरूप कहते हैं, और तीसरा है लाइफ स्पेस जिसे हम जीवन दायरा या क्षेत्र कहते हैं। चलिए एक एक करके हम इनको देखेंगे। वेक्टर्स यानी सदिश एक शक्ति होती है जो व्यवहार को प्रेरित करती है, जिसमें वो जो दो शक्तियां हैं जिसमें एक होती है आकर्षण और दूसरी होती है विकर्षण। आकर्षण क्या है? वह प्रेरक शक्ति है जो लक्ष्य की ओर ले जाती है। जैसे कि हमारा एक लक्ष्य है कि हमें जो पेपर है वो पास ही करना है, तो कुछ आकर्षण शक्तियां जो है वो हमें वहां तक ले जाती हैं।
तो कुर्ट लेविन कहते हैं कि वेक्टर्स के अंदर दो आकर्षण शक्तियाँ होती हैं जो हमें प्रेरित करती हैं कार्य को करने से, और दूसरी होती है जो हमें वहाँ बाधा उत्पन्न करती है। तो आकर्षण का कार्य क्या होता है कि जो हमें लक्ष्य की ओर ले जाती है, और विकर्षण जो होता है वो हमें उस लक्ष्य से दूर ले जाती है, यानी कुछ बाधाएँ, जैसे कि हमारे माइंड में आता है कि कहीं मैं पेपर में फेल ना हो जाऊँ, तो ये विकर्षण शक्ति जो है वो हमें अपने लक्ष्य से दूर ले जाती है, जबकि जो आकर्षण है वह प्रेरक शक्ति हमें लक्ष्य की ओर ले जाती है। तो वेक्टर्स जो है वो आपको इस तरीके से समझना है कि एक शक्ति होती है जो इस व्यवहार को प्रेरित करती है। नेक्स्ट है टोपोलॉजी, जिसे तलरूप कहा जाता है। मनुष्य में वातावरण प्रत्यक्षीकरण और अंतक्रिया के परिणाम स्वरूप आकृतिजनक परिवर्तन है। यह एक गणितीय शब्द है। सबसे पहले तो आपको ये लाइन याद रखनी है। देखिए लास्ट ईयर भी टीचिंग एग्जाम में ये आया था कि कौन से मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने अपने सिद्धांत में गणितीय शब्द टोपोलॉजी का प्रयोग किया। ठीक है, तो बिल्कुल हिंदी और इंग्लिश दोनों में याद रखना है कि वो थे कुर्ट लेविन। अब ये टोपोलॉजी क्या होता है, जैसे कि देखिए यहाँ पर एक वृत्त बना हुआ है, ये बहुभुज बना हुआ है, ये अंडाकार बना हुआ है। तो कुर्ट लेविन जो कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति जो है वो इन चीजों को देखता है तो वह मैथ की लैंग्वेज में वह इनको वृत्त के रूप में देखेगा, बहुभुज के रूप में देखेगा, अंडाकार के रूप में देखेगा। जबकि मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से यदि देखेगा तो वह इन्हें केवल देखेगा कि यह छोटा है, उससे बड़ा यह है और उससे बड़ा यह है। तो ये केवल एक आकृतिजनक परिवर्तन है, ये केवल एक गणितीय शब्द है। तो मनोवैज्ञानिक व्यक्ति इन्हें केवल आकृति के रूप में देखेगा कि यह इससे बड़ी है और यह इससे बड़ी है। और यदि मैथ्स की बात की जाए तो यहाँ इनके अलग-अलग नाम हैं। नेक्स्ट है थर्ड लाइफ स्पेस। तो हमने सबसे पहले देखा था वेक्टर्स, सेकंड देखा टोपोलॉजी और थर्ड हम देख रहे हैं लाइफ स्पेस, जिसे कि जीवन दायरा क्षेत्र कहा जाता है। जीवन दायरा वह है जिसमें व्यक्ति चेतन अवस्था में उस घटना का प्रत्यक्षीकरण कर रहा होता है, उसे ही लाइफ स्पेस कहा जाता है। यानी जीवन दायरा क्या है, जो भी हम देख रहे हैं उस चेतन अवस्था में हमारे सामने जो भी कुछ हो रहा है, जिसको हम प्रत्यक्षीकरण कर पा रहे हैं, वही है जीवन दायरा, उसे ही क्षेत्र, जीवन क्षेत्र जो है वो कहा है। मान लीजिए इसका एक एग्जाम्पल है कि एक कक्षा में सांप बैठा है, कोई व्यक्ति अंदर आया, उसे सांप के होने का एहसास हुआ तो वह घटना उस व्यक्ति के जीवन दायरे में आ गई है, लेकिन उस क्लास में, उस कक्षा में वह किसी भी बच्चे के लिए वह जीवन दायरे में नहीं है, क्योंकि उन्होंने उसका प्रत्यक्षीकरण अभी तक नहीं किया है।
किंतु कक्षा में बैठे बालकों को आभास नहीं है, जब उन्हें बताया जाता है तो वह भी जीवन दायरे में शामिल हो जाता है। तो इसका अर्थ यह है कि जो भी कुछ हम चेतन अवस्था में प्रत्यक्षीकरण कर पा रहे हैं वो सभी चीजें हमारे जीवन दायरे में आ जाती हैं, और जिनका हम प्रत्यक्षीकरण नहीं कर पा रहे हैं, जिनका हमें आभास नहीं है, तो वो हमारे जीवन दायरे में नहीं आती है। कुर्ट लेविन बताते हैं कि मानव व्यवहार को समझने के लिए लक्ष्य को पहले समझना होगा। वो कहते हैं कि यदि व्यवहार को समझना है तो सबसे पहले जो अपना गोल है उसे समझना होगा। लक्ष्य को समझने के लिए तीन तत्व जो हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, और वो क्या होते हैं? एक होती है भर्त्सना, दूसरी है लक्ष्य और तीसरी है बाधा या अवरोध। भर्त्सना जिसे आलोचना भी कहा जाता है, जीवन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं तो वह भर्त्सना होती है। लक्ष्य क्या होता है? ये लक्ष्य यदि सटीक है तो मानव लक्ष्य को आसानी से हासिल कर लेना, यानी कि लक्ष्य को समझने के लिए तीन तत्व जो हैं वो महत्वपूर्ण होते हैं। एक तो आलोचना, जीवन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं कि हाँ हमारे लक्ष्य जो है उसके बीच में कौन-कौन सी बाधाएं आ रही हैं, ठीक है। दूसरा है लक्ष्य कि हाँ लक्ष्य जो है वो बिल्कुल सटीक होना चाहिए। नेक्स्ट है बाधा या अवरोध। अब लक्ष्य के बीच में बाधाएं बिल्कुल आती हैं, यदि लक्ष्य निर्धारित है तो इन बाधाओं को पार करके लक्ष्य प्राप्त जो है वो हो जाता है। तो लक्ष्य को प्राप्ति करने के लिए ये जो तीन बातें हैं, तीन पॉइंट जो हैं वो भी स्टार्टिंग से लेकर जब तक लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक ये चीजें जो हैं वो हर व्यक्ति के जीवन दायरे के अंतर्गत आती है। देखिए ये एक डायग्राम है जिसमें बाहर जो ये डॉट डॉट से बनाया हुआ है ये है जीवन दायरा, ये है लाइफ स्पेस, ठीक है। और इसके अंदर ये जो लाइफ स्पेस है ये कैसा है, ये foreign hull of life space, यानी ये बाहरी परिवेश है। ये वो बाहरी परिवेश है जिसमें बहुत सारी घटनाएं जो है वो हो रही हैं, जो कि व्यक्ति की चेतन अवस्था के अंतर्गत प्रत्यक्षीकरण नहीं है, यानी व्यक्ति हर चीज को जो है वो नहीं देख पा रहा है। लेकिन ये जो ब्लू कलर का जो दायरा है जिसे कि बाउंड्री ऑफ लाइफ स्पेस कहते हैं, मनोवैज्ञानिक वातावरण कहते हैं, तो इसके अंदर जो भी घटनाएं होंगी जिनका व्यक्ति प्रत्यक्षीकरण कर रहा है, जो भी जीवन दायरे के अंतर्गत हो रही हैं, तो इसके अंतर्गत व्यक्ति के अंदर कुछ बाधाएं भी आएंगी, कुछ लक्ष्य की उसकी पूर्ति भी होगी, ठीक है। यहीं पर वेक्टर्स जो हैं वो शामिल होगा, बैरियर हैं वो आएंगे और आवश्यकताएं जो हैं वो भी पूरी होंगी। अब देखिए यहाँ, यहाँ क्या है, वेक्टर्स, यानी कि और बीच में क्या है, मनोवैज्ञानिक व्यक्ति। मनोवैज्ञानिक व्यक्ति जो है उसकी आवश्यकताएं जो हैं वो यहाँ पर पूरी हो रही हैं। लेकिन जब वह अपने गोल की प्राप्ति करना चाहता है, देखिए इस साइड जो है वो गोल है, तो उसके बीच में कुछ बैरियर्स जो हैं वो आते हैं जो कि बाधा उत्पन्न करते हैं, जो कि उसे इस ओर खींचते हैं कि शायद मैं फेल ना हो जाऊं, जैसा कि हमने एग्जाम्पल लिया था। और यह क्या है, मनोवैज्ञानिक वातावरण। अब जैसे ही इन बैरियर को वो पार कर लेता है वो अपने गोल को प्राप्त कर सकता है। और कुछ आकर्षण शक्तियां जो होती हैं वो उसे दूसरी तरफ भी खींच रही होती हैं। ओवरऑल जो भी घटनाएं हैं वो इस लाइफ स्पेस के अंदर हो रही होती हैं। जो उसके अंदर जो आकर्षण विकर्षण दोनों प्रक्रियाएं हैं वह व्यक्ति के यहाँ पर हो रही होती हैं। यानी कि व्यक्ति के व्यवहार को जो है वो दो चीजें प्रभावित कर रही हैं। एक तो क्या कर रही है मनोवैज्ञानिक वातावरण, और दूसरा कर रहा है वो मनोवैज्ञानिक व्यक्ति। इसीलिए कहा गया है कि व्यवहार जो है वो मनोवैज्ञानिक व्यक्ति और मनोवैज्ञानिक वातावरण दोनों का ही परिणाम है। इस तरीके से आपको ये थ्योरी जो है वो याद रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है। जो कीवर्ड हैं कि लाइफ स्पेस किसे कहते हैं, या बिहेवियर जो है जिसका उन्होंने एक सूत्र दिया है कि function of P is equal to E, इसमें P का क्या अर्थ है, E का क्या अर्थ है, वेक्टर्स किसे कहते हैं, वेक्टर्स जिन्हें दो टाइप के उन्होंने बताया है लेविन ने, वो कौन-कौन से हैं, आकर्षण विकर्षण क्या है, ये सभी बातें आपको यहाँ पर याद रखनी होगी। इस तरीके से कुर्ट लेविन की थ्योरी जो थी वो इतनी ही थी और बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है। यहाँ से हर बार क्वेश्चन जो है वो आता ही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट थ्योरी के साथ। Thank you.